हाँ तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ एक पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। मैंने इससे पहले जो वीडियो पोस्ट करी थी इसी प्लेलिस्ट में, ऑडियो बुक वाली में, तो उसके अंदर मैंने चैप्टर फाइव और सिक्स एक साथ ही अपलोड करते, लेकिन उसके अंदर अनफॉर्चुनेटली सिर्फ चैप्टर फाइव प्ले हो रहा है, सिक्स वाला नहीं हो रहा है। तो इसलिए चैप्टर सिक्स पर मैं अलग से वीडियो बना रहा हूँ, मेरे ये नोटिस में बाद में ये चीज़। और अब मैं इसमें ज़्यादा कंसिस्टेंसी रखने की कोशिश करूँगा, हो सका तो चैप्टर वाइज डेली एक एक वीडियो अपलोड किया करूँगा, नॉट अल्टरनेटिव डेज़। अब तक ट्वाइस हुआ करता था अपना वीक में ट्वाइस, लेकिन अब से मैं डेली अपलोड किया करूँगा ऑडियो बुक्स जो होती हैं इसके चैप्टर वाइज। तो बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Chapter six, Cooper, twenty ninth September, Saturday. एक शोकेस गेम के लिहाज से देखें तो मेरे आज की परफॉर्मेंस बेहद ख़राब थी। असल में गलती मेरी नहीं है, मेरा पिछला हफ्ता निकला ही इतना भयानक है कि मैं गेम तो क्या किसी भी चीज़ में ज़रा भी कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा हूँ। मैंने खुद पर काबू पाते हुए जैसे तैसे सामने वाले प्लेयर को आउट किया और मैच जीता। मैच के बाद जब मैं चेंजिंग रूम की तरफ जा रहा था तब एक आदमी ने मेरा रास्ता रोका। उसका नाम था जॉश लैंगले। वो बेडरेस के साथ काम करता है। उसने मेरे आज की मैच की परफॉर्मेंस की बड़ी तारीफ़ करी और जब वो तारीफ़ कर रहा था उस वक्त मेरे पापा भी वहीं पर थे। मैच के बाद हम साइमन के लास्ट रिचुअल्स अटेंड करने पहुँचे, जहाँ मैं ली जैक्सन से टकरा गया। सच कहूँ तो वो लीस्ट एक्सपेक्टेड पर्सन थी साइमन के फ्यूनरल में मेरे हिसाब से, क्योंकि पिछले साल उसने साइमन की वजह से आत्महत्या तक करने की कोशिश करी थी। मैं अपनी हैरानी को नहीं रोक पाया और उससे पूछ ही बैठा, तुम और यहाँ? जिसके जवाब में ली ने कहा, होना तो यहाँ इन लोगों में से किसी को भी नहीं चाहिए, लेकिन ये सब यहाँ कैंडल्स लेके तो ऐसे आए हैं जैसे किसी शहीद को आखिरी विदाई देने आए हों। आखिर हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। खैर वो सब जाने दो, क्या तुमने नई पोस्ट देखी? यहाँ आने के बाद ये मेरा दूसरा झटका था। मैंने चौंकते हुए पूछा, क्या? कौन सी नई पोस्ट? किसके बारे में बात कर रही हो तुम? जिस पर उसने मुझे अपना फ़ोन दिखाते हुए कहा, अरे ये रही, ये देखो। उसका फ़ोन देखने के बाद मुझे लगा आज का तीसरा शौक। पोस्ट में कुछ ऐसा लिखा था, साइमन को मारने के और भी बहुत सारे तरीके थे, लेकिन उसकी एलर्जी का फ़ायदा उठाना मुझे सबसे आसान लगा। मैंने बहुत प्लानिंग से उसकी पानी की बोतल चुराई, जिससे वो टैप वाटर पीने पर मजबूर हो गया। फिर मैंने मौका पाकर उसके पानी के कप के अंदर पीनट ऑयल मिला दिया, जिससे कि उसे एलर्जिक रिएक्शन हुआ।
उसे जब एलर्जी अटैक आया तो उसकी हालत देखने लायक थी। उसकी चमड़ी पीली पड़ना शुरू हो गई थी, मुँह लाल था, वो सांस लेने के लिए तड़प रहा था। मैं उसकी मदद करना चाहता था, लेकिन मैं चाह कर भी नहीं कर सकता था, क्योंकि वो मैं ही था जिसने नर्स के ऑफिस से सारे एपिपेंस चुरा लिए, ताकि साइमन के बचने का कोई चांस ही ना रहे। देखो, मैं कोई दरिंदा नहीं हूँ, मुझे जज मत करो प्लीज़। लेकिन सच बताना, मैंने तुम सबकी एक ख्वाहिश ही पूरी करी है। मैंने तो साइमन को सिर्फ वो दिया जिसका वो सबसे ज़्यादा हकदार था। इस पोस्ट को पढ़ने के बाद मेरे पाँव तले ज़मीन खिसक गई। मैंने अभी अभी जो पढ़ा उससे मुझे लग रहा था कि शायद जिस किसी ने भी ये लिखा है वो उस वक्त हमारे साथ उस क्लास में ही मौजूद था, यानी वो हम चारों में से ही कोई एक है। नेट, संडे, थर्टी सितंबर। मेरी पैरोल ऑफिसर मेरे स्कूल को लेकर मेरे रियल डैड से भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। उन्होंने मुझसे मेरे टेस्ट के मार्क्स के बारे में पूछा, जिसे मैंने साइमन का बहाना लेके टाल दिया। असल बात तो ये थी कि मैं अब भी अपने उसी बिज़नेस में लगा हुआ था, इसलिए ही मैंने उनके यहाँ आने से पहले अपने सारे बैंड सब्सटेंसेस अपने पड़ोसी के घर में छुपा दिए थे। क्या पता पुलिस की रेड कब पड़ जाए। और साइमन के बाद से तो मुझे और भी ज़्यादा चौकन्ना रहना पड़ता है, क्योंकि अब मैं एक केस में परोल पर हूँ और दूसरे में प्राइम सस्पेक्ट हूँ। ऑफिसर लोपेज़ ने मुझे इन सबसे दूर रहने की सलाह देते हुए मुझे समझाया कि मैं कैसे इन सब में एक एस्केप गोट बन सकता हूँ और मुझे क्यों अब पहले की तुलना में और भी ज़्यादा सावधानी बरतनी होगी। उसके बाद उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि मुझे साइमन के लास्ट रिचुअल्स में जाना चाहिए। मैंने टालने की बहुत कोशिश करी, लेकिन आखिर में मुझे ऑफिसर लोपेज़ के कहने पर मन मार के वहाँ जाना ही पड़ा। वहाँ जाने पर मेरी गट फीलिंग मुझे बता रही थी कि वहाँ और भी कई पुलिस वाले आए हुए हैं, सिविल ड्रेस में ही सही, लेकिन वो वहाँ थे ज़रूर। चाहे एक्सपीरियंस कह लो, लेकिन मुझे पता था कि वो वहाँ हैं। बस एक बात थी जो मुझे नहीं पता कि आखिर वो यहाँ क्यों आए थे, लेकिन जो भी हो, मैं उनसे ध्यान हटाना चाहता था। उसके बाद मैंने अपना ध्यान भटकाने के लिए चर्च की सजावट को देखना शुरू किया, जो मुझे कुछ खास नहीं लग रही थी। तभी एक लड़की सबके सामने आई और एक अजीब सी पोएम पढ़ने लगी। उसके चले जाने के बाद ऑफिसर लोपेज़ ने कहा, बहुत ही सुंदर कविता चुनी है इस बच्चे ने, इसका नाम है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। वाह, क्या कविता है। उस भूरे बाल वाली लड़की की कविता सुनने के बाद हम सब लोग बाहर जाने लगे, क्योंकि बाकी रिचुअल्स में ओनली फैमिली मेम्बर्स ही अलाउड थे। मैं बाहर जा ही रहा था कि तभी एक पुलिस वाले ने मुझे आवाज़ देकर रोकते हुए कहा, हे नेट मैकॉले, मुझे तुमसे बात करनी है।